दोस्तों आज के इस विडियो में मैं आपको बताना वाला हूँ कि कैसे आप अपने डिलीटेड फोटोज को रिकवर कर सकते हो, दोबारा से कैसे वापस ला सकते हो किकि दोस्तों का विडियो में आपको कुछ ऐसे तरीके बताना वाला हूँ जिसको आप यूच करके आप अपने डिलीटेड फोटोज को बहुत ही आसानी से रिकवर कर सकते हो, दोबारा से वापस ला सकते हो तो इसलिए आज का ये विडियो आप सभी के लिए काफी ज़्यत इंटरस्टिंग है, जरूरी है, विडियो को पूरा जरूर देखना, और गई जगा विडियो को पसंद है, तो विडियो को लाइक सेर, कॉमेंट चैनल को सस्क्राइब जरूर की जगा, अब चले विडियो ऐसा होता है, कि गलती से हमारे important photos delete हो जाते हैं, और हम deleted photos को recover नहीं कर पाते हैं, तो दोस्तो विडियो को पूरा जरूर देखना, क्योंकि आज के इस विडियो में मैं आपको जो tricks बताने वाला हूँ, इनको आप यूज करके, आप अपने deleted photos को recover कर सकते हो, ठीक है, देखो तीस दिन तक recently deleted के अंदर हमारे photos save रहते हैं, ठीक है, जैसे मालो कि अगर हम gallery से कोई एक photo delete करें, ठीक है, जैसे आप यहाँ पर ये काफी सारे photos देख सकते हो, ठीक है, अगर हम इन photos को gallery से delete कर देते हैं, तो दोस्तो delete होने के बाद ये photos हमारे recently deleted के folder में 30 दिन तक save रहते हैं, अगर आप 30 दिन के अंदर अपने photo को यहाँ पर search कर लेते हो, तो दोस्तो हो सकते हैं कि आपके photos दो बारा से वापस मिल जाएं, ठीक है, आप देखो मैंने photo को delete किया, और recently deleted के अंदर हमारे photos आ गये हैं, ठीक है, आप देखो इन पर day भी लिखा है, ठीक है, कि कितने दिन ब यह photo permanent delete हो जाएंगे, ठीक है, अगर आप इनको recover करना चाहते हो, simply आपको photo पर tap करना है, यहाँ पर आपको एक option वेगा restore, आपको इस पर tap करना है, और दोस्तो आपका photo restore होकर, gallery में दोबारा से वापस चला जाएगा, ठीक है, तो यह पहला तरीका है, जिसको आप use करके, आपको यहाँ पर एक option में लगा library, आपको इस पर tap करना है, यहाँ पर आपको एक option में लगा trash, आपको इस पर tap करना है, दोस्तो मालो की recently deleted के अंदर हमारे photo's so नहीं हो रहें, ठीक है, तो simply आपको photo's app को open करना है, trash के folder में जाना है, यहाँ भी आपको deleted photo's so हो जाएंगे, ओक आप यहाँ से भी अपने deleted photo's को recover कर सकते हो, आपको photo पर tap करना है, यहाँ आपको delete का option मिलेगा, restore का option मिलेगा, आप restore पर tap करके अपने photo को recover कर सकते हो, ठीक है, यह दो तरीके हैं, इसके बाद दोस्तो काफी time ऐसा होता है, काफी time ऐसा होता है, कि हमारे Gmail के अंदर हमारे important photo's save हो जाते हैं, और हमें पता नहीं होते हैं, तो दोस्तो आपके phone में जीतने भी Gmail account हैं, जीतने भी Gmail account हैं, आपको उनके अंदर चेक करना है कि किस Gmail account में कितरा photo's save है, और दोस्तो आप अपने save photos को recover कर सकते हो, gallery में दोबारा से वापस ला सकते हो, किकि दोस्तो काफी time ऐसा होत हैं, और सारे photos Google के अंदर, Gmail के अंदर save हो जाते हैं, हमें पता भी नहीं होते हैं, तो आपको search करना होगा, देखना होगा, ठीक है, आपको Chrome browser को open करने के बाद, आपको Google search करने हैं, और यहाँ पर type करने photos.google.com, ठीक है, इसके बाद आपको first वाले website पर tap करने हैं, अब आपक यहाँ पर कुछ इस तरह का interface सो होगा, आपको इसको desktop side कर देना है, ठीक है, desktop side कर देना है, इस पर आपको tip करने हैं, ठीक है, अब आपको कुछ इस तरह का user interface सो होगा, ओके, आपको यहाँ पर एक option मिलेगा, go to google photos आपको इस पर tap करने अब आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का user interface मिलेगा ठीक है अब इसके बाद आपको profile पर tap करने है आपके phone में जितने भी Gmail account है जितने भी Gmail account login है उन सभी को एके करके select करने ठीक है और देखना है कि किस Gmail account के अंदर कितना photo save है जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो यह वाला जो Gmail account है इसके अंदर कोई भी photo save नहीं है ठीक है अब हम Gmail account को change करते हैं तो दोस्तों हमने Gmail account को change कर दिया ठीक है अब आप यहाँ पर देख सकते हो Gmail account change करते ही काफी सारे photos so हो रहे हैं ठीक है यह जो photos है यह gallery के अंदर नहीं है यह Gmail के अंदर save है ठीक है आप यहां से अपने photos को recover कर सकते हैं अगर आप इस तरह search करोगे तो दोस्तों आपके Gmail के अंदर काफी सारे photos आपको मिल जाएंगे आप यहां से अपने photos को recover कर सकते हैं जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, 2019 तक के फोटोज सेव हैं, अगर दोस्तों आपके फोटोज यहाँ पर सो हो जाते हैं, ठीक है, यहाँ पर आपके फोटोज दीख जाते हैं, सिंपले आपको फोटो पर टैप करने हैं, फोटो पर टैप करने के बाद आपको 3.पर टैप क है आपको change कर करके check करना है कि किस Gmail account के अंदर कितना photo save है आप देखो photo अमारा download हो गया है तो दोस्तो ये तरीका है deleted photos को search करने का खोजने का और एक चीज़ मैं आपको पहले ही बता दू कि दोस्तो अगर आप photos का backup create नहीं करते हो photos को Gmail के अंदर Google photos के अंदर save नहीं करते हो आपके photos अगर delete हो जाते हैं तो दोस्तो आप deleted photos को recover नहीं कर पाऊगे दोबारा से वापस कभी नहीं ला सकते अगर दोस्तो आप play store से कोई भी third party application install करते हो दोस्तो मैं आपको बता दूँ कि application से deleted photos नहीं आते हैं recover नहीं होते हैं ठीक है आपके photos आपको दोबारा तभी वापस मिलेंगे जब आप उनका backup create करोगे उनको live time ते के लिए save करोगे जैसे मालो की हमें अपने photos को save करने हैं जिंदगी भर के लिए save करने हैं तो कैसे करेंगे आपको photos आपको open करने हैं यहाँ पर आप यह photo देख सकते हो ठीक है यही photo gallery में है यानि gallery के सारे photo Google photos के अंदर show हो रहे हैं दिख रहे हैं ठीक है आप यहाँ पर देखो gallery के अंदर यह photo है ठीक है यही photo Google photos के अंदर भी है हम Google photos को open करते हैं आप यहाँ पर देखो सेम वही फोटो है आपको इन फोटोज को जिन्दगी भर के लिए सेव करना होगा यहाँ पर जीमेल अकाउंट को सलेट करना है फोटो पर टैब करना है इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक अप्सन मिलेगा अपलोड का आपको इस तरह अपने फोटो को सेव करना होगा ठीक है आप देखो हमारा फोटो अपलोड हो रहा है ठीक है फोटो हमारा अपलोड हो चुका है आप देखो यह आइकन बन गया अगर हम इस फोटो को यहाँ से डिलीट कर दें ठीक है कई सारे फोटो है हम इनको यहाँ से डिलीट कर देते है ठीक ह हमने ये डिलीट कर दिया है अब हम photos app को open करते हैं आप यहाँ पर देखोगे जिस photo को मैंने upload किया था जिस photo को मैंने upload किया था वो photo photos app के अंदर save है बाकी के photo gallery से delete हो गए है क्योंकि दोस्तो उन photos को हमने upload नहीं किया था इसलिए यहाँ पर save नहीं हुआ था ठीक है हमने उसको gallery से delete किया यहाँ से भी delete हो गया इस photo को हमने upload किया था save किया था यह photo live time के लिए जीमेल के अंदर save हो गया है अगर हमें recover करना है तो हम 3.4 tap करके यहाँ से photo को download कर सकते हैं ठीक है तो दोस्तो यह simple तरीका है photos को जिन्दगी भर के लिए save करने का सुरच्चित रखने का अगर photo delete हो जाता है आपको photo app को open करना है और यहाँ से photo को आप download कर सकते हो आपके जो photo जैब वो live time के लिए save हो जाएंगे आप एक Gmail account के अंदर पंदर जीवी तक का photo video save कर सकते हो फ्री में ओके तो उमीद करता हूँ आपको यह video पसंद आई होगी अगर जैनकारी पसंद आइड वीडियो को लाइक कर दो चैनल पना है चैनल को सस्क्राइब करो क्योंकि मैं ऐसे ही knowledgeful videos बनाता रहता हूँ वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद